बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे प्रसिद्ध इतिहासकार रामचंद्र गुहा का लिखा हुआ लेख the story of cricket. Cricket एक गेम होता है, आप सभी लोग जानते हैं। इसकी story, cricket grew out of the many stick and ball games played in England 500 years ago. तो Cricket 500 साल पहले इंग्लैंड में खेला जाता था। जो बैट है, बैट का मतलब in an old England English word that simply means stick और क्लब। बैट का मतलब होता था पहले इंग्लिश में स्टिक यानी मारना, या क्लब, क्लब मीन्स भी किसी चीज को मारना। बाय द सेवेंटीथ सेंचुरी, सत्रहवीं शताब्दी में cricket had evolve enough to be recognisable as a distinct game. इसको एक अलग गेम के रूप में मान्यता मिली। Till the middle of the eighteen century bats were रफली the same shape as hockey sticks. तो जैसे आजकल के बैट्स होते हैं उस तरह के बैट उस समय नहीं थे। उस समय के बैट हॉकी की तरह होते थे। ये देखिए, इस तरह के बैट होते थे। ये ओल्ड वर्जन Cricket का बैट है, हॉकी की तरह। One of the peculiarities of cricket is that a test match can go on for 5 days and still end in a draw. आपको मालूम है Cricket में टेस्ट मैच होता है जो 5 दिन चलता है और 5 दिन के बाद भी यदि कोई टीम नहीं जीतती है तो वो टेस्ट मैच ड्रा हो जाता है। इस तरह का कोई खेल मॉडर्न गेम नहीं है जिस तरह Cricket है। जैसे फुटबॉल लीजिए, फुटबॉल 1.5 घंटे में खत्म हो जाता है, बेसबॉल है और भी कई सारे गेम्स हैं दुनिया में जो इतने लंबे नहीं खींचते हैं जितना cricket. Another curious characteristic of cricket is the length of the pitch is specified 22 yards. जो Cricket की पिच होती है, दो बैट्समैन होते हैं, एक बैट्समैन से दूसरे बैट्समैन के बीच की दूरी 22 यार्ड्स होती है। पिच की जो लंबाई है 22 यार्ड्स होती है। लेकिन जो ग्राउंड का शेप है या साइज है ये आज तक निर्धारित नहीं हुआ है। कोई ग्राउंड बड़ा होता है, कोई ग्राउंड छोटा होता है। बस Cricket की पिच निर्धारित है जो कि 22 यार्ड्स की होती है।
जबकि अन्य खेलों में, हॉकी में, फुटबॉल में सारे डायमेंशन निर्धारित होते हैं कि कितनी रहेगी चौड़ाई, कितनी रहेगी लंबाई ग्राउंड की, ये क्लियर होता है। लेकिन Cricket में नहीं होता है। Cricket में सिर्फ पिच की लंबाई निर्धारित होती है। इसीलिए आप देखते हैं कि cricket ground कोई ओवल होता है, अंडाकार होता है, जैसे ये एडिलेड का है, कोई सर्कुलर होता है, और जैसे चेपक का है चेन्नई में, वो सर्कुलर है, गोलाकार है। A six at the Melbourne cricket ground needs to clear much more ground than it does at Feroz Shah Kotla in Delhi. Australia में जो मेलबोर्न शहर है, वहां का जो ग्राउंड है वो दिल्ली के फिरोज शाह कोटला ग्राउंड से बहुत बड़ा है। वहां पे किसी खिलाड़ी को सिक्सर, सिक्स मारने में ज्यादा परिश्रम करना पड़ेगा, जबकि दिल्ली के फिरोज शाह कोटला में स्टेडियम छोटा होने की वजह से बल्लेबाज आसानी से सिक्स मार सकते हैं। तो इन सबों के पीछे हिस्टोरिकल रीजन है। ऐसा इसलिए है कि cricket was the earliest modern team sport to be codified. इसको अभी कोडिफाई किया जाना है, अभी ये सूचीबद्ध नहीं हुआ है। The first written laws of cricket were drawn up in 1744. 1744 में पहला नियम बनाया गया। They stated the principal shall choose from against the gentleman present two umpires who shall absolutely decide all disputes. यानी एम्पायर्स पे छोड़ दिया गया, वही निर्धारित करेंगे क्या सही है क्या गलत है। जो स्टंप्स हैं वो 22 इंचेस हाई होने चाहिए, उनकी ऊंचाई 22 इंचेस होनी चाहिए। और जो बेल होता है, जो गुल्ली होती है उसमें, वो 6 इंचेस की होनी चाहिए। जो बॉल यूज होती है बिटवीन 5 एंड 6 आउंसेस, उसका वेट कितना होना चाहिए, 5 से 6 ounce. And the two sets of stumps 22 yards. जो दो स्टम्प्स होते हैं, एक जो बैट्समैन खेलता है और दूसरा जो ऑफ साइड में होता है, उसके बीच दूरी 22 यार्ड्स की होगी। The world's first cricket club was founded in Wimbledon in the 1760s. 1760 में पहला Cricket क्लब बना। इसके बाद मेलबोर्न Cricket क्लब बना 1787 में। During the 1760s and 1770s, it became common to pitch the ball through the air rather than roll it along the ground. तो इससे हुआ क्या कि जो बॉलर्स थे उनको लेंथ में और स्पिन कराने में और स्विंग कराने में मदद मिली। 1774 में नियम बना लेग बिफोर लॉ का।
इसके बाद around the time a third stump became common by 1780. 3 days had become the length of a major match. 3 दिनों का मैच रखा जाने लगा। And this year also saw the certain of the first 6 seam cricket ball. और एक मैच में 6 cricket बॉल रखने की परंपरा स्टार्ट हुई। Cricket में जो बैट और बॉल होते हैं वो हैंडमेड होते हैं, हाथों से बनाए जाते हैं। इसमें इंडस्ट्री का प्रयोग यानी कि उद्योग का प्रयोग नहीं करते, बल्कि हैंडमेड होते हैं। अब हम आते हैं भारत में cricket. The origin of Indian cricket are to be found in Bombay and the first Indian community to start playing the game was the small community of Zoroastrians, the Parsis. Bharat में बॉम्बे से स्टार्ट हुआ। जो पारसी समुदाय के लोग रहते हैं बॉम्बे में, उनको जोरोस्ट्रियन कहते हैं, उन लोगों ने Cricket खेलना स्टार्ट किया। Brought into close contact with the British because of their interest in trade and the first Indian community to westernize. Parsi सबसे पहले पश्चिमी सभ्यता में रंगे, उन्होंने इंग्लिश पढ़ा और अंग्रेजों से काफी प्रभावित थे और उन लोगों ने पहला इंडियन Cricket क्लब बनाया। उसका नाम रखा Oriental Cricket Club in Bombay in 1848। 1848 में इन्होंने बनाया। Parsis clubs were funded and sponsored by Parsi businessman like the Tatas and the Wadias. तो आपको मालूम है टाटा और वाडिया पारसी लोग हैं। इन लोगों ने बढ़ावा दिया अपनी टीम को, पारसी टीम को, पारसी Cricket टीम को। और जो अंग्रेज थे वो elite in India offered no help to the enthusiastic Parsis. उन लोगों ने कोई मदद नहीं किया पारसी लोगों की Cricket में। एक्चुअली होता क्या था कि इन लोगों में एक तरह का विवाद हो गया बॉम्बे जिम खाना को लेके। बॉम्बे जिम खाना बॉम्बे में है, वहां पे अंग्रेज खेला करते थे और पारसी भी उसी स्थान पे दावा कर रहे थे कि हम भी लोग Cricket यहीं खेलेंगे। इससे एक तरह का डिस्प्यूट पैदा हो गया अंग्रेजों में और पारसी लोगों में Cricket को लेके। फिर इन लोगों ने एक और किया कि वहां पे अंग्रेज जो पोलो खेलते हैं तो पोलो के वजह से ग्राउंड को काफी नुकसान पहुंचता है, इस चीज को बंद किया जाए पोलो को, और इसको पूरी तरह से Cricket को समर्पित कर दिया जाए। इसका अच्छा नतीजा निकला और Gymkhana had a happy ending for these pioneers of Indian cricket. A Parsi team beat the Bombay Gymkhana at cricket in 1889. और आपको ये जान के आश्चर्य होगा, अठारह सौ नवासी में जो पारसी cricket टीम थी उसने बॉम्बे जिमखाना यानी जो अंग्रेजों की टीम थी उसे हरा दिया cricket में। आपको मालूम है इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना हुई थी 1885 में, उसके चार साल बाद ही भारतीय cricket टीम या कहें पारसी cricket टीम ने हरा दिया। और इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना भी एक पारसी ने ही की थी, उनका नाम था Dada Bhai Naoroji. Modern cricket is dominated by test and one day international. आजकल आप जानते हैं cricket वनडे होता है और टेस्ट cricket होता है। अब तो ट्वेंटी ट्वेंटी भी काफी पॉपुलर हो रहा है। The players who became famous, who live on in the memories of cricket public are those who have played for their country. हम उन्हीं लोगों को याद करते हैं जो लोग अपने देश के लिए खेले। हालांकि जो लोग देश के लिए नहीं खेले वे भी महान क्रिकेटर थे, लेकिन हम उन्हें याद करते हैं जो देश के लिए खेलता है। भारतीय टीम के पहले टेस्ट cricket कैप्टन थे सी के नायडू, हम उन्हें याद करते हैं, लेकिन हम इन्हें भूल जाते हैं पलवनकर बालू को, जो कि बहुत अच्छे स्लो बॉलर थे। 1932 में भारत ने पहला टेस्ट खेला इंग्लैंड के खिलाफ, सी के नायडू कैप्टन थे। India entered the world of test cricket in 1932, a decade and a half before it becomes an independent nation. यानी भारत अपने स्वतंत्रता के पहले ही टेस्ट cricket वाले देश का दर्जा प्राप्त कर चुका था। आज टेलीविजन का जमाना है और टेलीविजन की वजह से भारतीय cricket और दुनिया की cricket बहुत बदल गई है। आजकल cricket कहीं भी खेला जाए, गांव, टाउन्स, स्मॉल विलेज, सब जगह देखा जाता है। सैटेलाइट्स के वजह से पूरे दुनिया में टेलीविजन, खास करके cricket मैच दुनिया के हर देश में देखते हैं। खास करके जो देश cricket प्लेइंग है वहाँ के बच्चे सीखते हैं अपने हीरोज़ को देख के, अपने फेवरेट प्लेयर्स की स्टाइल को देख के, और काफ़ी उनको ज्ञान प्राप्त होता है cricket के बारे में। Cricket की ताकत इतनी बढ़ गई, खास करके भारत में इतने ज़्यादा लोग cricket देखते हैं कि साउथ एशिया को cricket का हब माना जाने लगा और आईसीसी यानी इंटरनेशनल cricket काउंसिल का मुख्यालय जो पहले लंदन में था, इंग्लैंड में, अब वो एशिया में आ गया, दुबई में, टैक्स फ्री दुबई में आईसीसी का हेडक्वार्टर शिफ्ट हो गया।
150 years ago the first Indian cricketers the Parsis, आपको मालूम है पारसी लोग सबसे पहले खेले cricket, had to struggle to find an open space to play in today. The global marketplace has made Indian players the best paid, most famous cricketers in the game, men for whom the world is a stage. आजकल के cricket प्लेयर्स को बहुत पैसे मिलते हैं। This transformation was made up of many smaller changes, the replacement of the gentlemanly amateur by the paid professional. इस तरह Cricket जो पहले जेंटलमैन्स का गेम था, अब बिल्कुल पूरी तरह professional हो चुका है। और आजकल के one-day game, जो one day cricket match होते हैं, उसकी लोकप्रियता बहुत ज़्यादा है। Test cricket in terms of popularity and the remarkable changes in global commerce and technology. तो इस तरह से Cricket की लोकप्रियता से कॉमर्स और टेक्नोलॉजी का भी बहुत बड़ा योगदान है। इस लेख में रामचंद्र गुहा ने 2020 Cricket का जिक्र नहीं किया है, लेकिन आपको मालूम है कि आजकल 2020 Cricket भी इंडिया में और Cricket प्लेइंग कंट्रीज में काफ़ी लोकप्रिय है।